Hello friends, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पत्ता गोभी की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। बच्चों के टिफ़िन के लिए ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि ये सब्ज़ी Healthy होने के साथ साथ tasty भी होती है। इसलिए बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को ये सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Healthy और tasty पत्ता गोभी की सब्ज़ी। पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है आधा किलो पत्ता गोभी और दो मीडियम साइज़ के आलू। पत्ता गोभी को बहुत से लोग बंद गोभी भी कहते हैं। यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी को वॉश कर लिया है। अब हम पत्ता गोभी और आलू को काट लेंगे। तो देखिए, यहाँ पर मैंने आलू और पत्ता गोभी को इस तरह से काट लिया है और काट के मैंने उसी पैन में रख दिया है जिसमें हम इसे बॉईल करेंगे। तो यहाँ पर हमें पत्ता गोभी और आलू को धोने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इन्हें मैंने धोकर ही काटा है। अब हम इस पैन को गैस पर चढ़ा देंगे और गैस ऑन करके हम इसमें ऐड करेंगे दो ग्लास पानी। अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और इस पैन का ढक्कन लगाकर हम इसे दो से तीन मिनट तक बॉईल करेंगे। तीन मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटा देंगे। आलू और पत्ता गोभी को हमें ओवर कुक नहीं करना है, बस इसी स्टेज पर हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम इसे ढककर दो मिनट तक रख देंगे। बस दो मिनट तक ही इसे ढककर रखना है। दो मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटा देंगे और इसे छन्नी में डालकर छान लेंगे। ये काम हमें सावधानी के साथ करना है क्योंकि बॉईल किया हुआ पानी अभी भी गर्म है। इसके बाद यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को काट लिया है। साथ में लिया है दो कटे हुए टमाटर और दो हरी मिर्ची को मैंने बीच से चीर लिया है। अब हम एक पैन को गरम करेंगे और इसमें ऐड करेंगे छः चम्मच तेल। और जैसे ही तेल गरम हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए प्याज। इसी के साथ हम इसमें हरी मिर्ची भी ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम करके हम प्याज और हरी मिर्ची को दो मिनट तक भून लेंगे। तो यहाँ पर प्याज को भूनकर दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे पत्ता गोभी और आलू। पत्ता गोभी और आलू को हम प्याज में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम करके हम इसे तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। या इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक कि पत्ता गोभी का कलर हल्का सुनहरा ना हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पत्ता गोभी का कलर चेंज हो गया है और ये हल्की सुनहरी हो गई है और पत्ता गोभी के साथ आलू भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूँगी एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर।
और लास्ट में मैं इसमें ऐड करूँगी एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब हम इन सूखे मसालों को पत्ता गोभी और आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें लो टू मीडियम ही रखना है। तो यहाँ पर सूखे मसाले पत्ता गोभी और आलू में अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम पत्ता गोभी और आलू के बीच में इस तरह से जगह बना देंगे और इस बीच की स्पेस में हम टमाटर को ऐड कर देंगे। अब हम टमाटर के ऊपर ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसे ढककर लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक कुक करेंगे। तीन से चार मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटा देंगे और टमाटर को चम्मच से इस तरह से मैश कर लेंगे। यहाँ पर टमाटर गलकर सॉफ्ट हो गए हैं। टमाटर के ऊपर नमक ऐड करने से टमाटर जल्दी गलकर सॉफ्ट हो जाते हैं। अब हम टमाटर और आलू पत्ता गोभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। दो से तीन मिनट तक कुक करने के बाद हम एक आलू को चेक कर लेंगे, ये ठीक से पका है या नहीं। आलू अच्छे से पककर सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसके ऊपर ऐड करेंगे कटा हुआ हरा धनिया और हरा धनिया को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी आलू और पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। ये सब्ज़ी बहुत ही Healthy और tasty होती है। तो चलिए अब हम इस Healthy और tasty सी सब्ज़ी को सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार इस तरह से आलू और पत्ता गोभी की सब्ज़ी को बनाकर देखिए, आपको और आपकी फैमिली को ये सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी। बच्चों के टिफ़िन के लिए ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। पूरी, पराठे और रोटी के साथ ये सब्ज़ी बहुत ही tasty लगती है। साथ ही आप इसे दाल और चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ कर देना। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।